आज इस वीडियो में हम बात करेंगे थ्री बेस्ट नेक एक्सेसाइजिस के बारे में और ये इतना ज़रूरी वीडियो है क्योंकि मुझे पिछले दिनों में आज बहुत सारे पिरेंट्स ने बहुत सारे आईटी प्रोफेस्टनल्स ने पूछा है कि अब हमारे एक्साम्स आने वाले है या जो बच्चे हमारे मार्च का मीन है तो ये एक्साम्स का मन चलता है और इसमें इतनी जाधा पढ़ाई करने पढ़ते है स्टुनेंट्स को जिसकी वर्यास से उनकी जो नेक है वो सबसे कॉमन एक कोश्चन सबसे कॉमन प्रॉब्लम है कि उनकी नेक और अपर बैक यह इतनी पेन होती है कि कई बार एक्जाम लिख पाना भी बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि बच्चों का पढ़ने का पॉस्टर डिफरेंट होता है और यही कोश्चन बहुत सारे आईटी प्रोफेशनल्स है मुझसे फोन कंसल्टेशन में भी पूछा है कि हमारी लोग बैक तो है ही है पर हमारी अपर बैक यह हमारी नेक का ऐसा क्या किया ज बच्चों को जरूर दिखाएं तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो फर्स्ट एक्ससाइज बताने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दू कि जब भी हमारा पॉस्टर खराब होता है स्टूडेंट जब पढ़ रहे होते तो अपनी नेक को इतना डीला प्टाके बचाएं तो उनके बहुत इंपोर्डेंट वीडियो को जुरूर देखें इस तरह का पॉस्टर कैसे करना है और साथ इसाथ यह नेक बॉल भी रिलीज कर रहे हैं आपको यह बॉल तो आपने इसको बहुत सूपर इट कर चुके हैं आप नीप्रेस बॉल को और य तो आप ज़ादा इसलिए में जो नेक के गाफल करने में इसको काफी टाइम लग गया अब चलते के अब में नेक बॉलक कहसे लिगा तो यह जो curvature है इसको balance करने में इसका जो curve है तो यह curve हमें सोचते सोचते काफी time लग गया था अब देखिए first access है जो हमने कैसे करनी है कोई भी student है या जो IT professional है इसको सिरफ 5 बिनिट आपने दिन में निकालने है और यह 5 बिनिट आप से कम से कम 15 घंटे का non-stop काम करवा सकेंगे और आपको बिना पेन के तो इसके लिए देखिए इस तरह से हमने जो curvature होता है न हमरे neck का और कई को कईयों को यह भी लिखा होता है कि straightening of cervical spine या straightening of cervical curvature उनके लिए बहुत helpful है इस तरह से हमने खड़े जाना है अपना काम जैसे काम कर गए बीच में इस तरह से ball को यहां पे ल यह इसमें करना है अपने forehead है उसको जुकाना नहीं है चिन को सिरफ अंदर करना है इस तरह से अंदर tuck in करके उसके बाद आपने neck से जहां से ball है उस ball को press कर देना है और यह इतनी relieved exercise है अगर किसी का headache हो रहा है या उसको muscle spasm हो रहा है तो आपको काफी relief दे सकती है तो जब भी आप काम कर रहे है थोड़ा सा break लेके student अगर पढ़ रहे है तो parents उनके उनको request करें के please इस थोड़ा सा उठके यह exercise कर ले क्योंकि इसको करने से उनकी जो capacity और बढ़ जाएगी पढ़ने की और उनको जो headache या उनको जो drowsiness सा feel हो रहा है वो भी नहीं होगा तो इस तरह से हमन 10 टाइम्स करने आप माने को नहीं ऐसा करने से सिरफ 10 टाइम्स करने से आप अपनी बहुत बड़ी problem को solve कर रहे हैं क्योंकि आप regular इस तरह से रह रहे हैं जिससे posture खराब हो रहा है और जब हमने यह करना शुरू कर दिया तो हम उसको compensate कर रहे हैं तो थोड़ा से compensation आपको बह इनको बताई जाते हैं कि ऐसे हाथ रखे यह करिए बहुत सो लोग नेट पे इस तरह से करते रहते हैं आगे करते रहते हैं उससे उनका pain भी बढ़ जाता है उसका कारण ही होता है कि आप तो खुद ही आपको पता कि आप कितना जोर लगा रहे हैं और अपने हाथ को इस तर करने के ऐसे इस तरह तो प्रेस करने तो बोल और ऑप सब्सक्राइब अपने चला जाएगा और उसके बाद हमने सीधा देखना है पोल्ड कोई नहीं है फिर उसके बाद इस तरह से देखना है तो बॉल अपने आप उपोजिट साइज चला जाएगा अब जो यह रोटेशन जाया यह क्या हेल्प कर रही है हमें एक तो हमारी जो रेंज ओफ मोशन है उसको मेंटेन कर रही है उसको लिमिट कर देती है और अगर इस तरह रोटेशन करेंगे उससे बैटर है हम पहले सई पॉस्चर करके यानि की बॉल को प्रेस करके उसके बार हम रोटेशन करवाएं तो यह जो बेस्ट प्रोटेशन है और जब इसके साथ लगा रहेगा तो उमारी नेक पे रेस्ट भी लगा रेस्ट भी मिल रहा है और साथ-साथ हम अपने पॉस्चर के साथ-साथ इसकी रेंज भी इंक्रीज कर रहे है तो यह सब्सक्राइब नेक रोटेशन के लिए बहुत बेनिफीचल है क्यों यह को बहुत प्रॉब्लम होते हैं कि कार बैक करने लगे है और इस तरह से वह जात इसके लिए भी आप जुरूर इस नंबर पे जाके इसको और कर सकते हैं यह जो अगर आपको यह बाइब करने तो नीचे जाके लिए इसको कोरियर करवा दिया जाएगा क्योंकि हमने इसलिए इसको आज रिलीज किया है ताकि आपके मार्ज में जो एक्जाम ने तब तक आ इसको जाके जरूर देख लिए उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा जिनके बास बॉल नहीं हो वहां से एक्सेज कर लें पर बॉल होगी तो आपके एक्सेज का लेवल 100% होगा तो यह जरूर देखिए तो चलिए चलते हैं अब अपनी थर्ड एक्सेज की तरफ अब थ इसलिए मनाई गई थी कि एक तो यह होरिजॉंडल इस तरह से यूज हो जाए और वर्टिकल इस तरह से यूज हो जाए तो बहुत ही अच्छा यह प्रोड़क्ट जिसने भी बना दिया है मैं उसकी तरीफ नहीं करूंगा इस तरह से हमने इसको रख दिना है यह हमारे अप सब्सक्राइब होती है और जो अपर बैक शुरू होती है वहां से लिए कि आप यह तो इतना हम बरीकी में जाएंगे तो स्कैपुला होते ना आपके उस कैपुला के बीच में इसको प्लेस करवा लें खुद से नहीं हो पता तो किसी और को कहा दें कि मुझे यहां पे प्ल फाइब रिलैक्स यह पॉस्टरल एक्सेसाइज आपकी नेक्स से लेके अपर बैक तक आपको सीधा कर देगी आपका आप देखना आप कुछ जिन बाद लोग कहेंगे कि आपकी हाइट इंक्रीज कैसे हो गई वह इंक्रीज इसलिए हो गई क्योंकि आप पहले ऐसे चलते जुके अब आप बिल्कुल सीधा चल रहे हैं इसके इससे आपकी परस्नेल्टी में भी फरक पड़ेगा आपका जो कपैस्टी एक्जाम देने की यहां आपके लैप्टॉप पे काम करने की वह भी बढ़ जाएगी तो यह एक बार फिर से मैं एक्सेसाइज बता जाता हूं हमने का किया है बीच में बिल्कुल बॉल प्लेस्ट है आपको मैं इसको क्लोजब भी दिखाऊंगा बिल्कुल बॉल प्लेस करके चिन को अंदर करके अपने दोनों शोल्डर पैक को प्रेस करके अपने दोनों शोल्डर उसको प्रेस कर जाने को इस कैपुला को बॉल की तर 10 repetitions और सिरफ जो rotation वाली है उसमें कोई hold नहीं है उसमें सिरफ repetitions होंगी तो यह तीनों exercise आपके लिए बहुत beneficial है इसको जुरूर करिए और अगर आपको यह balls यह दोनों balls अगर आपको चाहिए एक भी चाहिए तो नीचे लिखे नंबर पर जाके उसको order book कर सकते हैं और अगर म उसे one to one consult कर सकते हैं और अपनी exercise का regime ले सकते हैं तो इस वीडियो को जादा से लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए और parents सच में अगर आपके बच्चों के आपको अच्छे नंबर चाहिए नंबर तो चलो इतना matter नहीं करते सच में अगर उनकी आपको शेहत के लिए अगर ज़रूर उनका focus है आपका क्योंकि सेहत भी अच्छी रहे और पड़े भी अच्छे से तो ये उनको वीडियो ज़रूर दिखा दें क्योंकि आपके exam से पहले ये वीडियो में publish कर दूंगा ताकि आपको ये सारा time याद रहे और अगर ball चाहिए तो वो भी आपके exam से पहले रहा जाएगी और computer professionals, IT professionals जो laptop पे, phone में ज़्यादा अंकाम है आजकल सब कुछ online है, digital है तो उनके लिए भी ये बहुत beneficial चीज़ है तो इसको ज़रूर देखें और ज़्यादे अपने friends, family और relatives के साथ share ज़रूर करें क्योंकि share करने से ही उनको इस चीज़ के बारे में पता ल इस दे